हेलो एवरीवन दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ पिछले BBS के सारे लेक्चर्स आपने देख लिए होंगे। अब हम बात करते हैं दोस्तों cutting length of two leg stirrups. किसकी बात करेंगे दोस्तों? हम बात करने जा रहे हैं टू लेग Stirrups के कटिंग लेंथ की। दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर एक, अच्छा ये टू लेग Stirrups मैंने पिछले लेक्चर में बहुत अच्छा समझाया था, बहुत अच्छा, तो आपने देख लिया होगा वहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर कौन सा है दोस्तों, ये टू लेग Stirrups कौन सा वाला था? 135 डिग्री हुक। मैंने उसके ऊपर थोड़ा इलेबरेशन भी किया था पिछले वीडियो में, आपने देखा होगा। तो हमारे पास क्या होगा दोस्तों, हमारा टास्क क्या है इसमें, हमारा, हमारा टास्क क्या है, हमारा काम क्या है इसमें, है ना, इस बात को समझो। तो जब भी आपके पास ड्राइंग आएगा ना, ड्राइंग, ठीक है, तो वो ड्राइंग कुछ ऐसे होंगे, सब आपको क्रॉस सेक्शंस भी गिवन होगा कि यहाँ पर इतना नंबर ऑफ बार्स है, ये सारी चीज़ें हैं। और BBS बनाने का पर्पस तो सिंपल है कि एस्टिमेट करना है भाई कितना लोहा लगेगा, कितना steel लगेगा, कितना रेनफोर्समेंट लगेगा। अब उसको एस्टिमेट करने के लिए देखो मेन बार्स का हिसाब किताब हम बाद में करने वाले हैं और बहुत सिंपल है, सिस्टमेटिक अंदाज में एक्सेल शीट वगैरह भी प्रिपेयर कर सकते हो। लेकिन Stirrups की अगर हम बात करें तो ये इसमें हमें कटिंग लेंथ फाइंड आउट करनी पड़ेगी। क्या फ़ायदा होता है कटिंग लेंथ? भाई अगर आपको Stirrups यानी कि रिंग पहनानी है, कहाँ पहनानी है? बीम्स के अंदर, है ना, या टाइज जो आपको, अ, कॉलम्स के अंदर, वो एक तरीके से स्टीरअप ही है। तो वो जो आपको बांधनी है या पहनानी है Stirrups, वो कैसे कर पाओगे? क्योंकि हमारे पास इतने रेडीमेड चीज़ें तो अवेलेबल नहीं होती। स्टीरअप कोई रेडीमेडली बाजार में तो नहीं मिलेगी, तो आपके पास साइड के ऊपर कुछ लॉन्ग रेनफोर्समेंट होगी अलग अलग डायमीटर के, उसमें से आप क्या करोगे, उतनी लंबाई कट करोगे और फिर उसको अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से मोड़ोगे कि मुझे 135 डिग्री मोड़ना है यहाँ पर, ये वो इक्विपमेंट अवेलेबल हो गए सारे। तो उसको बांधने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, लोहे को काटना पड़ेगा। और वो कितनी लंबाई का काटना है, आसान भाषा में उसी को ही क्या बोलते हैं, कटिंग लेंथ, है ना। रेनफोर्समेंट कितनी लंबाई का काटना है। इसका फायदा क्या होगा पता है, एक beam के अंदर बहुत सारे Stirrups होती है, अगर आपने एक Stirrups की कटिंग लेंथ फाइंड आउट कर ली, कहानी खत्म। क्यों? बाकी में सब सेम ही कटिंग लेंथ होगी भाई। आपने for example cutting length find out की भाई 1112 एम एम, एग्जाम्पल के तौर पर बोल रहे हैं एक हज़ार एक सौ बारह एम एम, एक हज़ार एक सौ बारह एम एम एक स्टीरअप की कटिंग लेंथ का आंसर आया। इसका मतलब क्या हुआ, बाकी की सेम टाइप ऑफ Stirrups में यही इतनी ही कटिंग लेंथ लगी। तो इसीलिए कटिंग लेंथ का फाइंड आउट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको बता दूं, यहाँ पर यानी कि कटिंग लेंथ के कॉन्सेप्ट पर बहुत सारे पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं। कोई भी पर्सन ये नहीं बोल सकता कि आपका आंसर गलत है, आपका आंसर एग्जैक्टली सही है। You it is based upon experience. और मैं यहाँ पर जो अलग-अलग कॉन्सेप्ट है, अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू है, उसको डिस्कस करूँगा। सबसे पहला, सबसे बेसिक, सबसे आसान और सबसे पॉपुलर और सबसे रिकमेंडेड तरीका जो मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ, और अगर आपने ये समझ लिया तो आगे आने वाले मल्टीपल वीडियो जिसमें हम कटिंग लेंथ ही फाइंड आउट करेंगे अलग-अलग शेप्स में, वो आपके लिए बहुत आसान, बहुत ईजी हो जाएगा। ठीक है, तो कटिंग लेंथ ऑफ Stirrups मुझे फाइंड आउट करना है। मैंने पर्पस बता दिया है क्यों हम फाइंड आउट कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर हमने टू लेग Stirrups लिखा है और साथ साथ में बस इतना ही लिखा, cutting length of rectangular kind of stirrups है ना, रेक्टेंगुलर। यहाँ से 135 डिग्री का हो गया। ओके, समझ में आ गया, सबको समझ में आ गया, वेरी गुड। Stirrups का डायामीटर यहाँ पर मेंशन है दोस्तों 8 एम एम, इसको नोट डाउन जरूर से करिएगा। सीसी क्लियर कवर यहाँ पर 40 एम एम का क्लियर कवर यानी ये वाला हिस्सा जिसमें सिर्फ और सिर्फ concrete आता है, ठीक है ना। आउटर मोस्ट फाइबर से लेकर रेनफोर्समेंट Stirrups तक, Stirrups उसमें इंक्लूड नहीं है। मैंने इसके ऊपर बहुत अच्छा वीडियो बना दिया है पहले, क्लियर कवर, नॉमिनल कवर, ये वो। तो ये हो गया दोस्तों क्या, इतनी जानकारी। अब हमें क्या करना है, कटिंग लेंथ मतलब समझो जरा, ये हमारे पास रेनफोर्समेंट दिख रहा है पतला, ये है Stirrups और इसका हमें कटिंग लेंथ। तो कॉमन सेंस क्या बोलता है, जो कॉमन सेंस बोलता है वही करना है। कॉमन सेंस ये बोलता है कि ये जो रेक्टेंगल जो पतला सा दिख रहा है, इसका पेरीमीटर हमको ऐड कर देना है, है ना, यानी इसकी बाजुओं की लंबाई उतना ही होगा, उसको ऐड कर देना है। और जो ये हमने एक्स्ट्रा रखा है, ये जो हमने एक्स्ट्रा रखा है, क्या है ये, हुक लेंथ, तो इस हुक लेंथ को ऐड कर देना है। ये कॉमन सेंस बोल रहा है कि नहीं बोल रहा भाई, सिंपल है ना, कॉमन सेंस यही बोलेगा। कटिंग लेंथ फाइंड आउट करनी है तो इन सब की जो लंबाई हो रही है आपस में, इसको ऐड कर दो और ये जो एक्स्ट्रा का भाग है इसको ऐड कर दो, हो गई कटिंग लेंथ। कॉमन सेंस ये बोल रहा है दोस्तों, जो कॉमन सेंस बोल रहा है वो सही है, कॉमन सेंस जो बोल रहा है वो सही है, लेकिन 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 हम यहाँ पर जिस मटेरियल के साथ काम कर रहे हैं जो कि है रेनफोर्समेंट, वो है इलोंगेटेड प्रॉपर्टी वाला। कैसी प्रॉपर्टी वाला? इलोंगेटेड, यानी उसको खींचने से वो बढ़ता है, इलोंगेशन होता है उसकी लंबाई में, उसको मोड़ने से उसकी लंबाई बढ़ती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमने यहाँ पर 90 डिग्री का मोड़ाव किया है, है ना, हमने यहाँ पर इसको 90 डिग्री का मोड़ा है, लंबाई तो बढ़ गई। हमने यहाँ पर 90 डिग्री का मोड़ा है, लंबाई तो बढ़ गई। हमने यहाँ पर 90 डिग्री का मोड़ा है, लंबाई तो बढ़ गई।
और हमने यहाँ पर 135 डिग्री मोड़ा है। अब कोई भी मुझसे ये सवाल नहीं करेगा कि ये 135 कैसा है, क्योंकि मैं प्रीवियस वीडियो में बहुत अच्छे से समझा चुका हूँ। तो जब इतने अलग-अलग डिग्री पे मोड़ा है जिसकी वजह से उसकी लंबाई में इंक्रीमेंट आता है, तो उसको क्या करना पड़ेगा? जो हमारा कॉमन सेंस बोला है वो तो सही था, लेकिन उसमें से इन डिग्रीज की वजह से जो इलोंगेशन हुआ है उसको डिडक्ट यानी कि माइनस करना होगा, उसको डिडक्ट यानी कि माइनस। तो उम्मीद करता हूं कि समझ पा रहे होगे, बहुत अच्छे से मुझे सुन पा रहे होगे सभी लोग। तो चलिए दोस्तों, जो कॉमन सेंस बोलता है उस हिसाब से हम वन बाय वन स्टेप्स लेते हैं। तो सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, ए फाइंड आउट कर लेता हूँ। सबसे पहले तो मैं A for apple find out कर लेता हूँ। अब ए क्या है दोस्तों? ए का मतलब होता है vertical centre to centre distance. A का मतलब होता है vertical centre to centre distance. किसके सेंटर टू सेंटर? अरे भाई ध्यान से, हाँ मैं हो सकता है पॉसिबल उतना जूम कर लेता हूं भाई। Stirrups के सेंटर से, यानी ऊपर से Stirrups का जो सेंटर बन रहा है भाई, ये पॉइंट भी ज़्यादा हो जाएगा, इसीलिए मैंने यहाँ पर हल्की सी रेड लाइन बना दी है। ये समझ लेना, इस वीडियो में मैं डिटेल में समझा रहा हूँ, बाकी फिर मैं बोल ही दूंगा यहाँ पर सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है। Stirrups के सेंटर से लेकर ऊपर वाले सेंटर से लेकर नीचे वाले सेंटर तक, Stirrups के सेंटर यानी ऊपर से लेकर नीचे Stirrups के centre to centre vertical distance को हम क्या बोलेंगे, ए। अब ये कैसे मिलेगा दोस्तों, कैसे मिलेगा? बहुत आसान है। अगर आपके पास टोटल डायमेंशन साढ़े चार सौ है, टोटल डायमेंशन कितना है दोस्तों, टोटल डायमेंशन साढ़े चार सौ है। इन साढ़े चार सौ में मैं दोनों जगह से क्लियर कवर सीसी को माइनस कर देता हूं। दोनों जगह से साढ़े चार सौ में से दोनों जगह क्लियर कवर कितना है वैसे चालीस, तो दो बार मैंने साढ़े चार सौ में क्या माइनस कर दिया, दो बार क्लियर कवर को ऊपर नीचे से माइनस कर दिया। भाई मानते हो कि नहीं मानते हो? मानते हो। साढ़े चार सौ में क्या मैं सेंटर ऑफ Stirrups पे पहुंचा? नहीं पहुंचा, मैं तो Stirrups तक पहुंचा। सीसी को माइनस यानी क्लियर कवर को माइनस करने के बाद मैं अभी भी सेंटर तक नहीं पहुंचा हूं। तो सेंटर तक कैसे पहुंचूंगा? सेंटर तक मैं ऐसे पहुंचूंगा कि मुझे आधा डायामीटर Stirrups का भी माइनस करना पड़ेगा। मुझे क्या करना पड़ेगा? Stirrups का आधा डायामीटर भी माइनस करना पड़ेगा। तो Stirrups का पूरा डायामीटर कितना है? Stirrups का पूरा डायामीटर आठ एम एम है। जस्ट इससे पहले मैंने समझाया था, ये रहा, आप देख रहे हो, Stirrups का पूरा डायामीटर आठ एम एम है। तो आधा कितना होगा भाई, तभी तो सेंटर में पहुंचेंगे, चार। अच्छा मैं यहां सेंटर में तो चार माइनस करके पहुंच गया, नीचे भी तो सेंटर पे पहुंचना है, तो नीचे वाले के लिए फिर से एक बार चार माइनस किया। अब तुम समझे ये एक कैसे जस्टिफाई हुआ, 362 एम एम चेक कर लो भाई, चेक कर लो, मैंने चेक नहीं किया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो 450 minus two multiply by forty minus चार माइनस चार, three sixty two M M completely सही आ रहा है। तीन सौ बासठ M M, three hundred and sixty two M M. समझे टोटल में से मैंने क्लियर कवर माइनस किया और फिर आधा डायामीटर Stirrups का माइनस किया जिससे मैं Stirrups के सेंटर तक पहुँच पाऊँ ऊपर, और अगेन मैंने आधा डायामीटर Stirrups का माइनस किया ताकि मैं Stirrups के बॉटम सेंटर पे पहुँच जाऊँ। और बाकी जो हिस्सा बचा वो क्या है, ए, यानी कि vertical centre to centre distance of stirrup. चलो तो ए में किसी को कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं कि ए में कोई को कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। अब बात करते हैं दोस्तों ई। सर बी कहाँ गया भाई? सर हमने तो ए के बाद बी पढ़ा था, यहाँ पर आप ए के बाद ई ला रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि आप थोड़ी देर रुको, आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा कि ए के बाद क्यों बी नहीं आया, यहाँ पर ए के बाद ई क्यों लिया है, ताकि रिलेवेंस बना रहा है। मैं B A B C D E F G कुछ भी ले सकते हो यार, कुछ भी जेड भी ले सकते हो किसी को लगे तो, ठीक है ना। लेकिन जानबूझ के मैंने यहाँ पर ई क्यों लिया, क्योंकि रिलेवेंस बना रहा है। किससे रिलेवेंस बनाना है आपको, तो वो मैं आगे बताऊँगा, ठीक है। तो अभी देखो, अब ई क्या है, horizontal centre to centre distance. E क्या है भाई, हॉरिजॉन्टल, जैसा वर्टिकल फाइंड आउट किया ना वैसा ही हॉरिजॉन्टल करना है। तो ई क्या है, हॉरिजॉन्टल सेंटर टू डिस्टेंस। अब हमारे पास हॉरिजॉन्टल डायमेंशन कितना है, 250 mm। कितना है भाई, 250 mm, 250 mm। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना है दोस्तों, 250 mm। इस 250 mm से मैं अगर क्लियर कवर को माइनस कर दूं, यहां से आपको दिख रहा होगा क्लियर कवर, ठीक है ना, क्लियर कवर माइनस कर दिया, क्लियर कवर माइनस कर दिया, तो दो बार 40 को माइनस कर दिया, यानी कि क्लियर कवर को माइनस। फिर अभी भी मैं Stirrups के सेंटर तक नहीं पहुँचा हूं, तो बस अगेन वही कहानी, Stirrups के सेंटर तक पहुँचना है तो आधा Stirrups का डायमीटर माइनस करना पड़ेगा, आधा Stirrups का डायमीटर माइनस करना पड़ेगा। तो बस आधे Stirrups के डायमीटर को माइनस माइनस कर दिया दो बार, तो मैं कहाँ पहुँच गया, मैं पहुँच गया 162 mm तक। कहाँ पहुँच गया भाई, 162 mm। क्या है 162 mm? ई है, horizontal centre to centre distance of stirrup. बहुत सिंपल था, वर्टिकल जैसा ही है, वहाँ पर वर्टिकल डायमेंशन को इस्तेमाल किया था, यहाँ पर हॉरिजॉन्टल डायमेंशन को इस्तेमाल किया। चलो इतना तो समझ में आ गया। अब आप बोल दोगे कि सर दो बार ए को मिला दो और दो बार ई को मिला दो, और व्यवहारिक भी है, कॉमन सेंस भी यही बोलता है कि दो बार ए है, है ना, यहाँ पर जैसा आया था वैसा ए यहाँ पर भी है, यहाँ पर जैसा ई है वैसा ई यहाँ पर भी है। तो दो बार क्या मिला दो, ए को मिला दो, दो बार ई को मिला दो, लेकिन दोस्तों मैंने पहले भी बताया कि हमें कुछ डिडक्शंस और कुछ एडिशन करने होते। तो आइए दोस्तों ये ए और ई वाला कॉन्सेप्ट तो क्लियर होगा, इसके डायमेंशन भी यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। मैं एक बार वेरीफाई भी कर लूँ दोस्तों, 250 माइनस दो मल्टीप्लाई बाई चालीस माइनस चार माइनस चार, one sixty two M M आ रहा है, कंप्लीटली ओके। अब दोस्तों मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर है ना, यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इतने सारे स्टूडेंट्स मैंने गलती करते हुए देखे जिसकी कोई गिनती नहीं है। इसका रीज़न मैं आपको बताऊं, इसका रीज़न मैं बताऊं। एक लेक्चर के अंदर दोस्तों, हमारे प्रीवियस BBS के लेक्चर में, और सभी काफ़ी पॉपुलर चीज़ है कि भाई 45 डिग्री के लिए नाइन, अ, 45 डिग्री के लिए डी डिडक्ट करना होता है, 90 डिग्री के लिए ट्वाइस डी डिडक्ट करना होता है, 135 डिग्री के लिए थ्री डी डिडक्ट करना होता है और 180 डिग्री के लिए फोर डी डिडक्ट करना होता है, यानी फोर टाइम्स ऑफ डायमीटर, है ना। अब गलती कहाँ होती है पता है, गलती कहाँ होती है, इसीलिए मैंने अलग से यहाँ पर लिखा है डिडक्शन एंड एडिशन, किसको माइनस करना है और किसको प्लस करना है। 90 डिग्री के कितने डिडक्शंस हो सकते हैं यहाँ पर, तो हम फटाफट से फाइंड आउट कर सकते हैं। ये 90 डिग्री का डिडक्शन है, ये है 90 डिग्री का डिडक्शन होगा, होगा या 90 डिग्री मोड़ा गया है, मोड़ा गया है तो इलोंगेशन होगा, इलोंगेशन होगा तो उतनी लंबाई माइनस करनी। यहाँ 90 डिग्री का डिडक्शन हो रहा है, यहाँ 90 डिग्री का डिडक्शन हो। तीन जगह 90 डिग्री का डिडक्शन मानते हो कि नहीं मानते हो? सब बोलेंगे मानते हैं सर, तीन जगह 90 डिग्री के डिडक्शन को मानते हैं। 135 डिग्री के डिडक्शन को भी मानना होगा, क्यों? क्योंकि मैंने आपको बता दिया है कि ये दोस्तों यहां से ऐसा 135 है और यहां से ऐसा 135, तो 135 के कितने डिडक्शन हो गए? दो। तो मानते हो कि नहीं मानते हो दोस्तों, तीन 90 डिग्री के डिडक्शन और दो 135 डिग्री के डिडक्शन। और 90 डिग्री के डिडक्शन के लिए क्या करना होता है? 2 टाइम्स ऑफ डायमीटर डिडक्ट यानी कि माइनस करना होता है, और 135 डिग्री के लिए 3 टाइम्स ऑफ डायमीटर डिडक्ट करना होता है। इतना सब लोगों ने मान लिया कि सर सही परफेक्ट बात है, 90 डिग्री के लिए 2 टाइम्स ऑफ डायमीटर, और ऐसे कितनी बार है 90 डिग्री? 3 बार है, सो 3 बार 2 टाइम्स ऑफ डायमीटर डिडक्ट करेंगे। और 135 डिग्री के लिए 3 टाइम्स ऑफ डायमीटर, और ऐसा कितनी बार है 135 डिग्री? 2 बार है, तो 2 बार 3 टाइम्स ऑफ डायमीटर, ये डिडक्शन करना है। अब बात आती है यहां पर लोग एडिशन को नहीं समझ पाते। मैंने पहले भी बताया कि भाई ये हम इतना मोड़ के एक्स्ट्रा लंबाई लेकर आ रहे हैं ना, ये हुक बनाने के लिए एक्स्ट्रा लंबाई लगती है कि नहीं लगती यार? ये जो हुक बनाने के, ये जो हुक बनाने के लिए एक्स्ट्रा लंबाई लगती है ना, ये एक्स्ट्रा लगाना, ये एक्स्ट्रा लगाना, जो कि मिनिमम 6 टाइम्स ऑफ डायमीटर होना चाहिए। कितना होना चाहिए? एडिशन की बात कर रहा हूं, अब डिडक्शन की बात हो गई भाई। 135 डिग्री के लिए 3 टाइम्स ऑफ डायमीटर, 90 डिग्री के लिए 2 टाइम्स ऑफ डायमीटर, वो इलेंगेशन की वजह से डिडक्शन हो रहा है। बट यहां पर तो हमने एक्चुअल रेनफोर्समेंट ऐड किया है ऐसी हुक बनाने के लिए। तो ऐसी हुक बनाने के लिए कम से कम 6 टाइम्स ऑफ पूछा जाता है इंटरव्यू में, कम से कम 6 टाइम्स ऑफ डायमीटर होना चाहिए, लेकिन कम से कम तो 6 डायमीटर 6 टाइम्स, लेकिन जनरलाइज क्या वैल्यू है दोस्त इस हुक के लिए? जनरलाइज वैल्यू है 9 टाइम्स ऑफ डायमीटर और 75 mm, 9 टाइम्स ऑफ डायमीटर और 75। लेकिन हम जो इस्तेमाल करेंगे और जो जनरल ट्रेंड है वो इससे थोड़ा सा आगे है, that is 10 times of diameter. कितना है? 10 times of diameter of Stirrups, यानी कि एवरेजली या जनरली ये डिपेंड भी कर सकता है। अगर वहां पर आपके ड्राइंग में कहीं पर मेंशन है कि hook length must be consider as 9 times of diameter या hook length must be consider as 75 mm, do it, उसको यूज करो। लेकिन नहीं है और तुमको कैलकुलेट करना है, then the recommended value should be 10 times of diameter. बहुत सारे लोगों को यहां पर कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है कि 90 डी लेना है, 10 डी लेना है, 75 लेना है, जो आपके ड्राइंग में मेंशन हो। अगर नहीं mention then you should go with 10 times of diameter. So hook length जो कि एक्चुअल हमने रेनफोर्समेंट प्रोवाइड किया है, एडिशन ऐड करना है, वो डिडक्शन की कहानी खत्म। कितना ऐड करना है? 10 टाइम्स ऑफ डायमीटर। हम आगे दोस्तों जनरली जितने भी वीडियोस आएंगे उसमें कहीं पर हुक लेंथ आएगी तो मैं क्या ऐड करूंगा? 10 टाइम्स ऑफ डायमीटर। गलत है कोई बोल ही नहीं सकता, गलत है कोई बोल ही नहीं सकता, because it is general practice. ठीक है, ये क्या है? जनरल प्रैक्टिस का हिस्सा है। Similarly, these are also the part of general practice, 2 times of diameter for 90 degree, deduction की बात कर रहा हूँ, और 135 डिग्री। अब कंफ्यूजन क्या होता है पता है? कंफ्यूजन ये होता है कि बेचारे बच्चे जो ये समझ लेते थे कि हुक लेंथ 135 डिग्री के लिए 3 टाइम्स ऑफ डायमीटर आंसर आता है। अरे आंसर का क्या करोगे, वो डिडक्ट होता है कि प्लस होता है? डिडक्शन की बात करें तो 135 डिग्री के लिए 3 टाइम्स ऑफ डिडक्ट होता है, डिडक्शन की बात करें। लेकिन वही 135 डिग्री जो एक्स्ट्रा आपने प्रोवाइड की हुक, उसमें 10 टाइम्स ऑफ डायमीटर ऐड होता है भाई, ऐड होता है। यहाँ पर स्मॉल डी लिखना चाहिए, ठीक है ना, मैं स्मॉल डी बना देता हूँ इसको, स्मॉल डी 10 टाइम्स ऑफ। तो इसको समझो ये दोनों में, क्योंकि फिर बहुत सारे लोग लिखते हैं कि सर हमने तो ये पढ़ा था कि हुक लेंथ के लिए 10 टाइम्स ऑफ डायमीटर नहीं बल्कि 3 टाइम्स ऑफ डायमीटर आता है। अरे मेरे भाई वो डिडक्शन की बात है 3 टाइम्स ऑफ डायमीटर, जबकि यहाँ पर जो बात हो रही है वो हुक लेंथ आपने प्रोवाइड की, एक्स्ट्रा लंबाई कितनी है वो 10 टाइम्स ऑफ डायमीटर। तो ये एडिशन में आएगा और ये इलोंगेशन की वजह से जो डिडक्शन है वो है। इसको डिफरेंस को भाई समझ लो, नहीं समझ में आया तो पूछ लो, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ जाएगा। बहुत कॉमन सेंस है और बहुत जोर देकर दोस्तों मैंने आपको यहाँ पर समझाया। तो डिडक्शन चीज़ अलग है, एडिशन चीज़ अलग है। ये भी हुक की बात हो रही है और ये भी हुक की बात हो रही है, लेकिन ये हुक लेंथ जो प्रोवाइड की है उसकी बात हो रही है कि 10 टाइम्स ऑफ डायमीटर, और ये हुक बनाने के दौरान जो इलोंगेशन हुआ ना उसके डिडक्शन की बात हो रही है। 135 डिग्री, 135 डिग्री जो मोड़ा ना उसकी वजह से कितना डिडक्शन करना, और ये तो भाई ये मोड़ के जो हमने बनाया वो। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा 10 टाइम्स ऑफ डायमीटर हो। चलो बस यही कहानी है। अब दोस्तों आगे तो कटिंग लेंथ का दोस्तों फॉर्मूला क्या बना for this types of two leg stirrups, rectangular most common 135 degree two leg stirrups का फॉर्मूला क्या बना, 2 टाइम्स ऑफ ए। मानते हो कि नहीं मानते हो भाई? A centre to centre vertical distance plus 2 times of E centre to centre horizontal distance. मानते हो? सभी लोग मानते, कोई नहीं मानता तो बोलो फिर मेरे को। ये तो हो गया। अब यहां पर दो बार टेन डी क्यू प्लस किया है, किसी के मन में सवाल है? अगर सवाल है तो तू नहीं समझे, जस्ट समझा के आया हूं कि भाई भाई दो बार यहां पर 135 डिग्री की हुक ऐड की है, ऐसा 135 डिग्री का बनाने में रेनफोर्समेंट लगा है, रेनफोर्समेंट लगा है तो लंबाई में प्लस होगा। कितनी बार लगा है आप देख सकते हो यहाँ पर, अरे कितनी बार लगा है, दो बार लगा है, दो बार, तो दो बार लगा है तो क्या होगा, अरे ऐड होगा, प्लस होगा। सो 2 टाइम्स ऑफ टेन डी। अब आगे की कहानी दोस्तों बहुत बहुत ज़्यादा सिंपल है। जो डिडक्शंस है मैं ऑलरेडी समझा चुका हूँ। 90 डिग्री के डिडक्शंस कितने हैं दोस्तों, तो 1 2 3। 90 डिग्री के डिडक्शन में कितना होता है, 2 टाइम्स ऑफ डायमीटर डिडक्शन होता है। और ऐसे कितने हैं, 3, तो हमने क्या लिख दिया, 3 है 90 डिग्री के डिडक्शन, और हर एक 90 डिग्री में 2 डी डिडक्ट होता है, तो 3 times multiply by 2 times of diameter. ये हर एक 90 डिग्री के, और 90 डिग्री वाले ऐसे कितने हैं, 3 बार, तो 3 2 टाइम्स ऑफ डायमीटर।
135 डिग्री के मोड़ कितने किए हमने, कितनी बार 135 डिग्री मोड़ा, तो दो बार 135 डिग्री मोड़ा, एक बार यहां पर मोड़ा और एक बार यहां पर मोड़ा, तो दो बार मोड़ा तो हमने क्या लिख दिया दो। हर एक 135 डिग्री में कितना डिडक्शन होता है, 3 टाइम्स ऑफ डायमीटर, तो हर एक में 3 टाइम्स ऑफ, और ऐसे कितने, दो बार, तो हमने अब बाकी की वैल्यू रखने हैं। स्मॉल डी क्या है, डायमीटर ऑफ Stirrup से 8 यहाँ पर लिख देंगे, 8 हो जाएगा। ए हम लोग ऑलरेडी निकाल चुके हैं, 2 times of 362, 2 times of E already निकाल चुके हैं, 2 times of 162, 2 times of ten D, दो हुक है उसका एडिशन करना, तो 2 times of 10 multiply by 8 minus 3 times of twice D minus 2 times of thrice D. इन सब की आपस में वैल्यू रखो और चेक करो। वैसे तो कैलकुलेशन तुम्हारे सामने है भाई, वैसे तो दोस्तों कैलकुलेशन तुम्हारे सामने है तो आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि सब लोग ने अपना कैलकुलेशन चेक कर लिया होगा कंप्लीटली। दोस्तों स्क्रीन में आपके सामने विजिबल है, एक बार मैं भी चेक कर लेता हूँ। 2 multiply by 362 plus 2 multiply by 162 plus 2 multiply by 10 times of 8 minus 3 multiply by 2 times of 8 minus 2 multiply by 3 times of 8। Exactly आ रहा है दोस्तों 1112 एम एम, यानी इस कटिंग लेंथ की लंबाई कितनी होनी चाहिए दोस्तों, 1112 एम एम। अब दोस्तों जो मैं बात बोल रहा था कि मैंने क्यों ई लिया, तो I S 2502 है ना, मैंने इसीलिए बोला था I S code होना चाहिए। शुरुआत में मैंने I S code के ऊपर वीडियो भी बना दिया। I S 2502, I S 2502 के हिसाब से दोस्तों क्या लिखा हुआ है आप देख सकते हो, सेम ही टाइप की Stirrups है। इसको समझो यार, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझो। I S 2502 के हिसाब से सेम ही टाइप की Stirrups है जिसका अभी हमने कैलकुलेशन किया। क्या लिखा है, method of measurement of bending dimension. अब क्या लिखा है दोस्तों दूसरी column में, approx total length of bar measured along centre line. Measurement कैसा होता है, सेंटर। और इन्होंने जो वैल्यू दी है वो कैसी है, अप्रोक्सीमेटली। इन्होंने जो वैल्यू दी है दोस्तों वो कैसी होती है, अप्रोक्सीमेटली, अंदाजा। तो वैसे सब कुछ अंदाजा ही है, लेकिन जितना पॉसिबल हो सके उतना हम अच्छा करने की कोशिश करें। तो अप्रोक्स जो टोटल लेंथ होती है measured along the centre line कितनी दी है इसके अगेंस्ट में, 2 टाइम्स ऑफ ए प्लस ई, यानी दो बार ए और दो बार ई तो आ गया। अब तुमको पता चला वहां पर मैंने ई क्यों रखा था बी की जगह, रिलेवेंस हो ना यार, I S code में भी ई दिया हुआ है तो मैंने भी ई लिखा है। So 2 times of A plus E, प्लस आप देख रहे हो यहां पर 24D है। अच्छा ये प्लस कौन सा है सर, ये प्लस कौन सा है 24D का? तो यहां पर जो इन्होंने प्लस किया है ये हम नहीं बोल सकते कि सिर्फ और सिर्फ हुक लेंथ की वजह से, क्योंकि बहुत सारे लोग इसको क्या समझते हैं पता है, इस प्लस को बहुत सारे लोग ऐसा समझते हैं क्योंकि दो बार हुक थी ना, तो एक हुक का 12D तो दूसरे हुक का 12D, ऐसा बहुत सारे लोग समझते हैं और उसको हम गलत भी नहीं बोल सकते। लेकिन मेरा ऐसा पर्सनली मानना है कि this are generalise value by IS code including deductions, क्योंकि आप देख सकते हो इस फॉर्मूला में कहीं पर भी डिडक्शंस नहीं किया गया। हमने तो क्या किया था, minus three times of two diameter और minus two times of three diameter, ऐसा किया था। लेकिन IS code ने two A plus two A E plus twenty four D लिख दिया, कोई भी डिडक्शन नहीं किया। और ऐसा I S two five zero two में सब में कोई भी डिडक्शन नहीं। तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप इस फॉर्मूला के हिसाब से जाना चाहते हो वेल एंड गुड, और मैंने यहाँ पर उसका आंसर भी बताया क्या है। सेम चीज को अगर IS code के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं जिसमें डिडक्शंस को इंपॉर्टेंस नहीं दिया गया है, तो उसके हिसाब से देख लो। So cutting length is equal to two times of A two times of E, इस ब्रैकेट को खोल देंगे तो दो ए के साथ भी मल्टीप्लाई होगा और दो ई के साथ भी मल्टीप्लाई होगा, तो कितना आ जाएगा दोस्तों 24 टाइम्स ऑफ डी, डी 8 है तो 1240 आंसर आ रहा है। कितना आंसर आ रहा है भाई, 1240। और वहां पर कितना आंसर आ रहा था, 1112, है ना भाई। यहां पर कितना था, 1112 आंसर आ रहा था और IS code के हिसाब से 1240। ऑब्वियस बात है ना ये ज्यादा आएगा, क्यों? क्योंकि इसमें डिडक्शंस नहीं है। ऑब्वियस बात है कि ये आंसर ज्यादा आएगा क्योंकि इसमें डिडक्शंस नहीं है। तो सर कौन सा कंसिडर करें? कंफ्यूजन ये है कि सर कौन सा IS code वाला सही है कि हमने जो डिडक्शंस कंसिडर करके हुए किया वो सही है, ये सही है कि ये सही है। तो दोस्तों this is correct, ये करेक्ट है। सर क्या IS code को गलत बोल रहे हो? सर IS code को अगर इसको सही बोल रहे हो तो IS code को गलत बोल रहे हो? नहीं, ये भी करेक्ट है। IS code ने देखो, इसीलिए मैंने ना आपको यहां पर जोर देके समझा कि क्या लिखा है ये बड़े बड़े अक्षर से, अप्रोक्स अंदाजे से डिडक्शन को यहां पर कंसिडर नहीं किया क्योंकि कुछ टाइप का वेस्टेज भी तो होता है, आपको पता है ना, मैंने वेस्टेज ऑफ CONSTRUCTION मटेरियल के कुछ वेस्टेज भी होगा और खास करके ये मोड़ने तोड़ने के काम में तो और भी वेस्टेज। तो IS code ने यहाँ पर डिडक्शंस नहीं कंसिडर किया और विदाउट डिडक्शन ज्यादा वैल्यू के ऊपर फोकस किया। ज्यादा वैल्यू सेफर साइड है, ज्यादा वैल्यू किसकी साइड है? सेफर साइड है, करेक्ट है, वो भी करेक्ट है IS code वाला। और कम वैल्यू ये भी करेक्ट है, लेकिन ये कैसी साइड है? इकोनॉमिकल साइड है। कैसी साइड है भाई? This is economical, कम दे रहा है, कम कैलकुलेशन होगा, कम खर्चा होगा, कम बिल पे करना है, ज्यादा होगा, सेफ रहेगा, कहीं पर कटिंग लेंथ कम नहीं पड़ेगी क्योंकि वैसे ही आपने डिडक्शन काउंट नहीं किया और ज्यादा किया तो सेफ रहेगा, लेकिन ज्यादा होगा इकोनॉमिकल नहीं रहेगा, ज्यादा होगा इकोनॉमिकल। तो कौन सी प्रैक्टिस सही? IS code वाली प्रैक्टिस सही है कि ये वाली प्रैक्टिस सही? तो मैंने आपको बता दिया दोनों सही है। This is economical practice. कैसी प्रैक्टिस है? इकोनॉमिकल। बहुत बार BBS के अंदर लोग डिडक्शन नहीं करते, it is completely okay. और बहुत बार BBS के अंदर सेंटर लाइन से कंसिडर करते हुए भी डिडक्शन करते हैं, जो कि हमने किया है। This is also correct, economical, and वो सेफर साइड हम बोल सकते हैं, ज्यादा वैल्यू पे सेफर साइड रहेगा। और ये भी कोई, अ, अनसेफ नहीं है, बट ये इकोनॉमिकल है, ये भी आपको एग्जैक्टली वैल्यू दे देगा, ठीक है ना। So it is upon site condition, it is upon nature of जो BBS प्लान कर रहा है उसके नेचर के ऊपर भी डिपेंड करता है, जो आपके रेनफोर्समेंट है उसके ऊपर भी निर्भर करता है, सराउंडिंग कंडीशन के ऊपर भी निर्भर करता है, बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर निर्भर करता है। लेकिन मेरी पर्सनली मानो, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस अगर मैं बोलूँ कौन सा प्रेफर करना चाहिए, अगर IS code से कर रहे हैं तो कहानी खत्म, सब IS code ने दे रखा है उधर कि भाई इसके लिए इतना, बस आपको सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है ये याद रखना। बहुत सारे लोग यहाँ पे भी गलती करते हैं, है ना, लोग आउटर टू आउटर कंसिडर कर लेते, कुछ भी कंसिडर लोग कर रहे हैं। भाई यहाँ पे IS code ने क्लियर बड़े अक्षर से लिखा है भाई centre line, along centre line of centre to centre consider करो, ठीक है। हाँ, तो मैं क्या बोल रहा था कि भाई मेरा जो पर्सनल, अ, आपको सजेशन रहेगा वो ये वाला इकोनॉमिकल तरीका। मैं हमेशा इकोनॉमिकल तरीका इस BBS के मामले में जाऊंगा क्योंकि ये मेरे लिए सही साबित हुआ है। यानी कि जब भी इस मेथड से कैलकुलेशन किया गया है वो सही भी हुआ है, यानी उतनी ही लंबाई की Stirrups चाहिए होती है और वो परफेक्ट भी आ चुकी है, यानी सेफ तो है ही, वो उतनी ही लंबाई की रिक्वायर्ड थी, उतनी लंबाई की आ चुकी है। इस तरीके से कंसिडरिंग डिडक्शन, क्योंकि मैं वेस्टेज को फोकस करता हूँ, वेस्टेज नहीं होना चाहिए, तो मेरे लिए ये सही है। और मैं आपको भी यही सलाह करूंगा कि आप वेस्टेज को कंट्रोल करो और इस तरफ जाओ, आपके पैसे भी बचेंगे और सेफ तो है। लेकिन अगर कोई IS code वाला जानना चाहता है या IS code की तरह जानना चाहता है, बस कुछ नहीं है, सेम ही चीज़ है। वैसे आप देख सकते हो two A plus two E, यहाँ पे भी है two A plus two E, यहाँ पे ट्वेंटी डी है, मैं यहाँ पे कितना है बीस टाइम्स ऑफ डायमीटर, वहाँ पे चौबीस बार डायमीटर, लेकिन वहां पे डिडक्शन नहीं है, यहाँ पे डिडक्शन है। आप देख सकते हो अप्रोक्सीमेटली ये ग्यारह सौ के आसपास है, ये बारह सौ के आसपास है, साढ़े बारह सौ के आसपास।
समझ रहे हो? तो इतना ज़्यादा और डेढ़ सौ एम एम कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि इतना तो फिर आप मोड़ने में ही चले जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये डिफरेंस समझ में आया होगा। आप कोई भी तरीका इस्तेमाल कर सकते हो, सेंटर लाइन से कैंसिल करना है। और हम आगे जितने भी वीडियोस देखने वाले हैं उसमें हम तो डिडक्शन करेंगे ही, है ना। 90 डिग्री का डिडक्शन होगा हम करेंगे, 135 डिग्री का डिडक्शन होगा हम करेंगे, और हम सेंटर लाइन से कैलकुलेट करेंगे। कैसे कैलकुलेट करेंगे? सेंटर लाइन ऑफ स्टिरप्स, क्योंकि इसमें भी बहुत सारे लोग गलती करते हैं। तो और ये अच्छा तरीका है, इकोनॉमिकल तरीका है, सीखने लायक तरीका है। फिर तो दोस्तों डिपेंडिंग अपॉन दी प्रैक्टिस, आप कैसे प्रैक्टिस कर रहे हो, किस जगह पर प्रैक्टिस कर रहे हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये डाउट क्लियर हो चुके हैं कि क्या दो चीज़ एक साथ करेक्ट हो सकती है। हाँ, दोनों चीज़ एक साथ करेक्ट हो सकती है, जैसा कि आप देख सकते हो ये भी करेक्ट है, पर्पस अलग है, सेफर पर्पस है, ये भी करेक्ट है, पर्पस अलग है, इसका इकोनॉमिकल पर्पस है, ठीक है। तो बस यही है। तो हम यहाँ पर डिटेल वाला समझेंगे, क्योंकि डिटेल वाला इकोनॉमिकल है, क्योंकि इसमें डिडक्शंस भी करने पड़ेंगे, इसलिए मैं स्टूडेंट्स को यही सिखाता हूँ जिसमें डिडक्शंस हो, ताकि वो डिटेल में समझे। डिडक्शन नहीं करना तो ऑटोमेटिकली वो यहाँ तो पहुंच जाएगा, लेकिन अगर किसी ने यही सिखाया तो फिर उसको डिडक्शंस का अंदाजा नहीं होगा। इसलिए मैं आपको डिडक्शन के साथ सिखाता हूँ, फिर आपको डिडक्शन नहीं करना मत करो, ठीक है, ताकि आप डिटेल में सीखते रहो सारी चीज़ें। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो बहुत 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 ज़्यादा वैल्यूएबल रहा होगा। आगे भी दोस्तों ऐसे वैल्यूएबल वीडियोस आते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सेशन में। Good bye, take care.